हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता। आज का नाश्ता बनेगा इतनी जल्दी कि इतनी जल्दी आपकी चाय भी नहीं बनेगी। और जब achanak mehmaan aa jaye और घर में कुछ namkeen वगैरह नहीं हो तो आप बोतल से नाश्ता बना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने एक कप बेसन। अब इसमें डालेंगे हम चार चम्मच चावल का आटा है ये। अगर चावल का आटा नहीं है तो इसके जगह आप पोहा को पीस के भी डाल सकते हैं। ठीक है, तो अब इसमें डालेंगे हम नमक आधा चम्मच के करीब या फिर अपने टेस्ट के अनुसार। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक बैटर तैयार करेंगे। पानी ध्यान रहे थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, एकदम नहीं डालना है, नहीं तो ज़्यादा भी हो सकता है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम घोल बनाएंगे। तो इस कंसिस्टेंसी का हो गया है ये अभी। अभी हम इसको थोड़ा सा पानी और डालेंगे, अभी ज़्यादा गाढ़ा है और गाढ़ अच्छे से फेंटते जाएंगे। इसमें फेंटना बहुत ज़रूरी, जितना अच्छे से फेंटेगा उतना ही अच्छा बनेगा। तो इस कंसिस्टेंसी का भी मैंने घोल तैयार कर लिया है इसका। अब इसको 10 मिनट के लिए हम ढककर सेट होने के लिए रख देते हैं। 10 मिनट हो गए हैं, हम देख लेते हैं अपना बैटर और ये सेट हो गया है, फूल गया थोड़ा सा बेसन, अच्छे से सेट हो गया है। तो इस कंसिस्टेंसी का रखना है आपको। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम इसका नाश्ता बनाना। एक लिए है बोतल मैंने खा ली है, उसका ढक्कन है, उसमें ऐसे छेद कर लिए हैं। सूजे को मैंने गर्म किया है, कोई कील ले सकते हैं, उसको गर्म करके ऐसे छेद कर लिया है। अभी बोतल है खाली, उस पर कीप की सहायता से या फिर आप कोई बोतल को काट के उल्टा करके उससे भर सकती है। इसके अंदर हम ये सारे बैटर को भर देंगे। सारा बैटर थोड़ा थोड़ा करके डालना है जिससे आसानी से नीचे निकल जाए और बोतल में चला जाए। तो भर लिया है मैंने सारा बैटर। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ और हम आपको बताते हैं कैसे बनाना है इसको। तो तेल रखा है गरम करने के लिए हमने गैस पर, तो तेल मीडियम फ्लेम पर रखा है और हो गया ये मीडियम हॉट गरम है। और ये डालेंगे मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है इसको, उल्टा करके इसको घुमाते हुए डालना है, एक जगह पर नहीं रुकना है, इसको चारों तरफ घुमाते हुए डालना है, नहीं तो एक जगह ही रुक जाएंगे तो ये गट्ठा सा बन जाएगा। इसको जल्दी से फैलाते हुए इसको डालना है और इसको बिल्कुल नहीं छेड़ना है जब तक ये हल्का सिक ना जाए। अभी थोड़ा सिक गया, अब इसको हम हिलाते डुलाते हुए उलटते पुलटते हुए इसको अच्छे से सेक लेंगे, पलट देंगे हम इसको। कुरकुरा होने तक इसको हम मीडियम फ्लेम पर ही सेक लेंगे। तो नाश्ता ये हमारा सिक गया है, तो हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। तो इसी तरीके से अब हम दूसरा बैच भी तल लेंगे। फटाफट से चारों तरफ घुमा के डालना है इसको और कुरकुरा हो जाने तक इसको हमें सेक लेना है। इसको छेड़ना नहीं है जब तक ये सेट ना हो जाए। तो ऐसे ही करके मैंने अपनी बोतल का सारे बैटर का namkeen अब इसकी बना ली है और ये कुरकुरी हो गई है, उसको बाहर निकाल लेंगे। ये बहुत ही क्रंची बनती है और झटपट बन जाती है, इसमें कोई ताम झाम नहीं है।
और जी चाय भी हमारी नहीं बनेगी, उससे पहले ये बन के तैयार हो जाती है। तो आप इस तरीके से namkeen बना सकते हैं अगर आपके यहाँ कोई achanak mehmaan आया है, कोई घर में कुछ हो नहीं। और ये वैसे भी टी टाइम स्नैक के लिए बहुत अच्छी है और healthy भी है, बेसन की है। आराम से इसको बनाइए, अपने बच्चों के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत जल्दी सीख जाती है, इसमें बहुत टाइम भी नहीं कंज्यूम होता है और बहुत ही आसान है। तो आप एक बार मेरी recipe इस तरीके से बना कर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कैसी लगे आप बताना। देखिए कितनी कुरकुरी बनी है। अब क्या करेंगे हम, इसमें कुछ मसाला मिला देंगे, इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और थोड़ा सा डाल देंगे काला नमक। काला नमक ही डालना है, वैसे नमक हमने डाल रखा है इसमें, तो थोड़ा सा काला नमक डालना है, इससे टेस्ट अच्छा आता है। और इसको हम मिक्स कर देते हैं दोनों हाथों से, ऐसे उलटते पलटते, जिससे गरम गरम में ही मिक्स करना है, जिससे इस मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो लीजिए तैयार है हमारा instant नाश्ता। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.